हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में साइंस के 50 प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे। और ये जो 50 प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये बोर्ड एग्जाम 2009 से लेकर 2020 तक के परीक्षाओं में पूछे गए हैं। और ये जो 50 प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे लिख के याद कर लीजिएगा। और ये है वीडियो का Part 2. अगर आप पार्ट 1 नहीं देखे हैं तो कमेंट बॉक्स में लिंक है, वहां से आप लोग देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पे भी दबा लीजिएगा ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। पहला नंबर प्रश्न है कि जब किसी धातु से विद्युत धारा प्रवाहित होता है तब उसमें गतिशील कण कौन सा होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जब किसी धातु से विद्युत धारा प्रवाहित होता है तब उसमें गतिशील कण कौन सा होता है, ये आपको बताना है। ए ऑप्शन है परमाणु, बी ऑप्शन है आयन, सी ऑप्शन है प्रोटॉन, डी ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जब किसी धातु से विद्युत धारा प्रवाहित होता है तब उसमें गतिशील कण कौन सा होता है, तो इलेक्ट्रॉन होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और इलेक्ट्रॉन पे कौन सा आवेश होता है, तो ऋण आवेश होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसे चाकू से काटा जा सकता है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसमें से आपको बताना है कि किसे चाकू से काटा जा सकता है। ए ऑप्शन है लिथियम को, बी ऑप्शन है कैल्शियम को, सी ऑप्शन है कॉपर को, डी ऑप्शन है आयरन को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसे चाकू से काटा जा सकता है, तो लिथियम को चाकू से काटा जा सकता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और यहाँ पे एक और होता है जिसे हम लोग चाकू से काट सकते हैं, जो होता है सोडियम। सोडियम को भी हम लोग चाकू से काट सकते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का एकमात्र स्रोत क्या है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का एकमात्र स्रोत क्या है। ए ऑप्शन है कोयला, बी ऑप्शन है सूर्य, सी ऑप्शन है पानी, डी ऑप्शन है लकड़ी। तो यहाँ पर आपको बताना है कि प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का एकमात्र स्रोत क्या है, तो सूर्य है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि जीव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण निम्न में से कौन नहीं है। यह भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जीव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण निम्न में से कौन नहीं है। ए ऑप्शन है पेट्रोलियम, बी ऑप्शन है कोयला, सी ऑप्शन है बायोगैस, डी ऑप्शन है नाभिकीय ऊर्जा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जीव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण निम्न में से कौन नहीं है, तो नाभिकीय ऊर्जा नहीं है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न है कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज किसने की थी। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज किसने किया था। ए ऑप्शन है फैराडे ने, बी ऑप्शन है मैक्सवेल ने, सी ऑप्शन है एम्पियर ने, डी ऑप्शन है फ्लेमिंग ने। तो यहाँ पे आपको बताना है कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज किसने किया था, तो फैराडे ने किया था, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 50 प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव प्रश्न है और ये जो 50 प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो प्लीज आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज आप लोग उसे लिख के याद कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छह नंबर। छह नंबर प्रश्न आप देख लीजिए कि जो नेत्र निकट की वस्तु को साफ नहीं देख सकता उस नेत्र में होता है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए ऑप्शन है निकट दृष्टि दोष, बी ऑप्शन है दूर दृष्टि दोष, सी ऑप्शन है जरा दृष्टि दोष, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो नेत्र निकट स्थित वस्तु को साफ नहीं देख सकता उस नेत्र में होता है, तो क्या होता है, तो दूरदृष्टि दोष होता है। इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का उपयोग किया जाता है, तो उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि ऑक्सीजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध होते हैं। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि ऑक्सीजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध होते हैं। ए ऑप्शन है एक, बी ऑप्शन है दो, सी ऑप्शन है तीन, डी ऑप्शन है कोई आबंध नहीं होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि ऑक्सीजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध होते हैं, तो दो आबंध होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि मानव में डायलिसिस थैली कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है आठ नंबर कि मानव में डायलिसिस थैली कौन है। ए ऑप्शन है नेफ्रॉन, बी ऑप्शन है न्यूरॉन, सी ऑप्शन है मेडुला, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मानव में डायलिसिस थैली कौन है, तो मानव में डायलिसिस थैली नेफ्रॉन है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है। ए ऑप्शन है त्वचा कोशिका, बी ऑप्शन है तंत्रिका कोशिका, सी ऑप्शन है रक्त कोशिका, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है, तो तंत्रिका की कोशिका होती है, वो सबसे लंबी और सबसे बड़ी होती है, तो इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है। ए ऑप्शन है पत्तियों द्वारा, बी ऑप्शन है तने द्वारा, सी ऑप्शन है फूलों द्वारा, डी ऑप्शन है बीज द्वारा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है, तो फूलों के द्वारा होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 50 प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ नहीं है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ नहीं है। ए ऑप्शन है पॉलीथीन, बी ऑप्शन है रबर, सी ऑप्शन है प्लास्टिक की बोतलें, डी ऑप्शन है ये सभी। तो यहाँ पर आपको बताना है कि निम्न में से कौन जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ नहीं है। तो पॉलीथीन भी अपघटित नहीं होता है, रबड़ भी अपघटित नहीं होता है, प्लास्टिक की बोतलें भी अपघटित नहीं होता है, यानी ये सभी क्या होता है, अपघटित नहीं होता है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे प्रश्न था कि निम्न में से कौन जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ नहीं है, तो ये तीनों ही जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित नहीं होता है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि एक स्वस्थ नेत्र के लिए दूर बिंदु कितना होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि एक स्वस्थ नेत्र के लिए दूर बिंदु कितना होता है। ए ऑप्शन है 25 सेंटीमीटर, बी ऑप्शन है 15 सेंटीमीटर, सी ऑप्शन है 10 सेंटीमीटर, डी ऑप्शन है अनंत। तो यहाँ पे आपको बताना है कि एक स्वस्थ नेत्र के लिए दूर बिंदु कितना होता है, तो अनंत होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और निकट बिंदु कितना होता है, तो 25 सेंटीमीटर होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है। यह भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है। ए ऑप्शन है ब्रोमीन, बी ऑप्शन है पारा, सी ऑप्शन है तांबा, डी ऑप्शन है सोना। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है। तो ये जो ब्रोमीन अधातु होता है ये क्या होता है, कमरे के ताप पर द्रव के रूप में पाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि सीसा तथा टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सीसा तथा टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं। ए ऑप्शन है सोल्डर, बी ऑप्शन है स्टील, सी ऑप्शन है गन मेटल, डी ऑप्शन है उपधातु। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सीसा तथा टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं, तो सोल्डर कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न की किसी वस्तु का प्रतिबिंब नेत्र के जिस भाग पर बनता है उसे क्या कहते हैं? यह भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब नेत्र के जिस भाग पर बनता है उसे क्या कहते हैं। ए ऑप्शन है कार्निया, बी ऑप्शन है रेटिना, सी ऑप्शन है पुतली, डी ऑप्शन है आइरिस। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब नेत्र के जिस भाग पर बनता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? रेटिना या दृष्टि पटल कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पचास प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, तो प्लीज आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन उभयलिंगी जंतु है? इसमें से आपको बताना है कि कौन उभयलिंगी जंतु है। ए ऑप्शन है केचुआ, बी ऑप्शन है मछली, सी ऑप्शन है शेर, डी ऑप्शन है बकरी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन उभयलिंगी जंतु है। तो जो केचुआ होता है ये उभयलिंगी जंतु होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन भूमिगत जल का उदाहरण है? यहाँ पे आपको बताना है कि कौन भूमिगत जल का उदाहरण है। ए ऑप्शन है नदी, बी ऑप्शन है कुआं, सी ऑप्शन है तालाब, डी ऑप्शन है समुद्र। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन भूमिगत जल का उदाहरण है। तो जो कुआं होता है ये भूमिगत जल का उदाहरण होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है। ए ऑप्शन है उपचयन, बी ऑप्शन है संयोजन, सी ऑप्शन है अपचयन, डी ऑप्शन है विस्थापन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो उपचयन की अभिक्रिया है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? इसमें से आपको बताना है कि कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है। ए ऑप्शन है सी यू यानी कॉपर, बी ऑप्शन है एच जी यानी पारा, सी ऑप्शन है ए जी यानी चांदी, डी ऑप्शन है ए यू यानी सोना। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है। तो इसमें से सबसे अधिक अभिक्रियाशील कौन होगा? कॉपर होगा, तांबा होगा, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और सभी पदार्थों में सबसे अधिक अभिक्रियाशील कौन होता है? तो सोडियम होता है, इसे आपको याद रखना है। तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। और सोडियम को कहाँ पे रखा जाता है? तो किरोसिन तेल में डुबा के रखा जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन विजातीय यौगिक है? इसमें से आपको बताना है कि कौन विजातीय यौगिक है। ए ऑप्शन है चूना पत्थर, बी ऑप्शन है खड़िया, सी ऑप्शन है संगमरमर, डी ऑप्शन है प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन विजातीय यौगिक है। तो जो यहाँ पे प्लास्टर ऑफ पेरिस है ये क्या है, विजातीय यौगिक है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 21 नंबर, 21 नंबर प्रश्न है कि रक्त क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि रक्त क्या है। ए ऑप्शन है जल संयोजी ऊतक, बी ऑप्शन है तरल संयोजी ऊतक, सी ऑप्शन है रक्त संयोजी ऊतक, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रक्त क्या है, तो रक्त तरल संयोजी ऊतक है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो प्लीज आप लोग एक भी प्रश्न को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर, बाईस नंबर प्रश्न है कि केंचुआ किस अंग से श्वसन करता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि केंचुआ किस अंग से श्वसन करता है। ए ऑप्शन है गिल्स से, बी ऑप्शन है फेफड़ा से, सी ऑप्शन है त्वचा से, डी ऑप्शन है नाक से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि केंचुआ किस अंग से श्वसन करता है। तो जो केंचुआ होता है ये किससे श्वसन करता है, तो ये त्वचा से श्वसन करता है, इसे आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो मछलियां होती हैं गिल्स से श्वसन करती हैं, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। गिल्स का मतलब क्या होता है, गलफड़ा होता है। और जो मनुष्य होते हैं ये फेफड़ों से श्वसन करते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर, तेईस नंबर प्रश्न है निम्न में से कौन उष्मा का कुचालक है। इसमें से आपको बताना है कि कौन उष्मा का कुचालक है। ए ऑप्शन है लेड, बी ऑप्शन है सोना, सी ऑप्शन है चांदी, डी ऑप्शन है लोहा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन उष्मा का कुचालक है। तो यहाँ पे जो लेड होता है ये क्या होता है, उष्मा का कुचालक होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर, चौबीस नंबर प्रश्न है कि फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम में अंगूठा किसकी दिशा बताता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम में अंगूठा किसकी दिशा को बताता है। ए ऑप्शन है धारा की दिशा को, बी ऑप्शन है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, सी ऑप्शन है दोनों को, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम में अंगूठा किसकी दिशा को बताता है, तो धारा की दिशा को बताता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर, पच्चीस नंबर प्रश्न है कि निकट दृष्टि दोष को किस लेंस के द्वारा दूर किया जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी कि निकट दृष्टि दोष को किस लेंस के द्वारा दूर किया जा सकता है। ए ऑप्शन है उत्तल लेंस के द्वारा, बी ऑप्शन है अवतल लेंस के द्वारा, सी ऑप्शन है समतल लेंस के द्वारा, डी ऑप्शन है बेलनाकार लेंस के द्वारा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का हम उपयोग कर सकते हैं, तो किसका कर सकते हैं, अवतल लेंस का प्रयोग कर सकते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे छब्बीस नंबर, छब्बीस नंबर प्रश्न है कि घेंघा रोग किसकी कमी से होता है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि घेंघा रोग किसकी कमी से होता है। ए ऑप्शन है चीनी की कमी से, बी ऑप्शन है आयोडीन की कमी से, सी ऑप्शन है रक्त की कमी से, डी ऑप्शन है मोटापा से।
तो यहाँ पे आपको बताना है कि घेंघा रोग किसकी कमी से होता है, तो ये आयोडीन की कमी से होता है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि मीथेन में कितने सहसंयोजी बंधन होते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि मीथेन में कितने सहसंयोजी बंधन होते हैं। ए ऑप्शन है यहाँ पे देखिए चार, बी ऑप्शन है पांच, सी ऑप्शन है तीन, डी ऑप्शन है यहाँ पे दो। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मीथेन में कितने सहसंयोजी बंधन होते हैं। तो मीथेन का रासायनिक सूत्र क्या होता है, सी एच फोर होता है। तो यहाँ पे हो गया एक सी और यहाँ पे एक एच होगा, कार्बन का यहाँ पे चार वैलेंसी होता है, यहाँ पे एक एच हो गया और यहाँ पे एक एच हो गया। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मीथेन में कितने सहसंयोजी बंधन होते हैं, तो एक दो तीन चार होते हैं, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न की आवर्त सारणी के शून्य समूह का तत्व कौन सा है। यहाँ पे आपको बताना है कि आवर्त सारणी के शून्य समूह का तत्व कौन सा है। ए ऑप्शन है एच, बी ऑप्शन है यहाँ पे सी ओ, सी ऑप्शन है ओ, डी ऑप्शन है यहाँ पे एच ई यानी हीलियम। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आवर्त सारणी के शून्य समूह का तत्व कौन सा है, तो हीलियम है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि इथाइल एल्कोहल किस प्रकार के श्वसन में बनता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि इथाइल एल्कोहल किस प्रकार के श्वसन में बनता है। ए ऑप्शन है वायवीय श्वसन, बी ऑप्शन है अवायवीय श्वसन, सी ऑप्शन है दोनों में, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि इथाइल एल्कोहल किस प्रकार के श्वसन में बनता है, तो इथाइल एल्कोहल अवायवीय श्वसन में बनता है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि मनुष्य का वृक्क कौन सा कार्य करता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मनुष्य का वृक्क कौन सा कार्य करता है। ए ऑप्शन है परिवहन, बी ऑप्शन है श्वसन, सी ऑप्शन है उत्सर्जन, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्य का वृक्क कौन सा कार्य करता है, तो उत्सर्जन का कार्य करता है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पचास प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज आप लोग उसे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि इसमें से किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं होता है। ए ऑप्शन है सीएनजी को, बी ऑप्शन है एलपीजी का, सी ऑप्शन है बायोगैस का, डी ऑप्शन है कोयला का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं होता है, तो सीएनजी का नहीं होता है खाना बनाने वाले ईंधन के रूप में, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
सीएनजी का पूरा नाम क्या होता है? तो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होता है। और इसका उपयोग कहाँ पे होता है? तो वाहनों में होता है, तो इसे आपको साथ में याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न की घरों में विद्युत दुर्घटना किस कारण से होता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि घरों में विद्युत दुर्घटना किस कारण से होता है। ए ऑप्शन है फ्यूज तार से, बी ऑप्शन है शॉर्ट सर्किट से, सी ऑप्शन है यहाँ पे उच्च धारा के प्रवाह से, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। बत्तीस नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि घरों में विद्युत दुर्घटना किस कारण से होता है? तो शॉर्ट सर्किट से होता है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि किसी भी अम्लीय विलयन का पीएच मान कितना होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि किसी भी अम्लीय विलयन का पीएच मान कितना होता है। ए ऑप्शन है सात के बराबर, बी ऑप्शन है सात से अधिक, सी ऑप्शन है सात से कम, डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसी भी अम्लीय विलयन का पीएच मान कितना होता है, तो सात से कम होता है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जिस भी विलयन का पीएच मान सात से अधिक होगा उसे क्या कहेंगे, तो वो कैसा होगा, तो वो क्षारीय होगा, इसे आपको याद रखना है। और जिस भी विलयन का पीएच मान सात होगा वो उदासीन होगा, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि आधुनिक आवर्त सारणी में छैंतीस कतारों को कतारों की संख्या होती है। यहाँ पर आपको बताना है कि आधुनिक आवर्त सारणी में छैंतीस कतारों की संख्या कितनी होती है, ये आपको बताना है। ए ऑप्शन है अठारह, बी ऑप्शन है यहाँ पे देखिए सात, सी ऑप्शन है सोलह, डी ऑप्शन है दस। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आधुनिक आवर्त सारणी में जो ये क्षैतिज कतारें होती हैं इसकी संख्या कितनी होती है, तो सात होती है, इसे आपको याद रखना है। और जो ऊर्ध्वाधर कतारें होती हैं इसकी संख्या कितना होता है, तो इसका संख्या अठारह होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि मस्तिष्क उत्तरदायी होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि मस्तिष्क उत्तरदायी होता है किसके लिए। ए ऑप्शन है सोचने के लिए, बी ऑप्शन है शरीर संतुलन के लिए, सी ऑप्शन है हृदय स्पंदन के लिए, डी ऑप्शन है सभी के लिए। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मस्तिष्क उत्तरदायी होता है तो ये किसके लिए उत्तरदायी होता है, तो सोचने के लिए भी उत्तरदायी होता है, शरीर का संतुलन बनाए रखने में भी ये उत्तरदायी होता है और हृदय स्पंदन में भी ये उत्तरदायी होता है, यानी यहाँ पे सभी में उत्तरदायी होता है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न की अपवर्तन के कितने नियम हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि अपवर्तन के कितने नियम हैं। ए ऑप्शन है दो, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है पांच, डी ऑप्शन है चार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अपवर्तन के कितने नियम हैं, तो अपवर्तन के कितने नियम होते हैं, दो नियम होते हैं, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि प्रकाश की चाल सबसे अधिक कहाँ होती है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि प्रकाश की चाल सबसे अधिक कहाँ होती है। ए ऑप्शन है पानी में, बी ऑप्शन है वायु में, सी ऑप्शन है कांच में, डी ऑप्शन है निर्वात में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्रकाश की चाल सबसे अधिक कहाँ होती है, तो प्रकाश की चाल सबसे अधिक निर्वात में होती है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है, तो तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि अधातु के ऑक्साइड कैसे होते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि अधातु के ऑक्साइड कैसे होते हैं। ए ऑप्शन है क्षारीय, बी ऑप्शन है अम्लीय, सी ऑप्शन है दोनों, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अधातु के ऑक्साइड कैसे होते हैं, तो अधातु के ऑक्साइड अम्लीय होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए धातु के ऑक्साइड कैसे होते हैं, तो क्षारीय होते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न है कि पानी का पीएच मान कितना होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि पानी का पीएच मान कितना होता है। ए ऑप्शन है आठ, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है सात, डी ऑप्शन है छह। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पानी का पीएच मान कितना होता है, तो पानी का पीएच मान सात होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। ए ऑप्शन है अवतल लेंस को, बी ऑप्शन है उत्तल लेंस को, सी ऑप्शन है समतल लेंस को, डी ऑप्शन है उत्तल दर्पण को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं, तो उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो अवतल लेंस होता है इसे अपसारी लेंस कहते हैं, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतालीस नंबर। इकतालीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे देखिए इकतालीस नंबर प्रश्न एक बार यहाँ पे देख लीजिए। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि डॉक्टरी क्षेत्रों में कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि डॉक्टरी क्षेत्रों में दर्प, कौन से दर्पण का प्रयोग किया जाता है। ए ऑप्शन है उत्तल लेंस का, बी ऑप्शन है अवतल दर्पण का, सी ऑप्शन है उत्तल दर्पण का, डी ऑप्शन है यहाँ पे समतल दर्पण का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि डॉक्टरी क्षेत्रों में कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है, तो अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर। बयालीस नंबर प्रश्न की एलपीजी का मुख्य घटक क्या होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि एलपीजी का मुख्य घटक क्या होता है। ए ऑप्शन है ब्यूटेन, बी ऑप्शन है मीथेन, सी ऑप्शन है पेट्रोल, डी ऑप्शन है प्रोपेन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि एलपीजी का मुख्य घटक क्या होता है, तो ब्यूटेन होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे तिरालीस नंबर।
तिरालीस नंबर प्रश्न है कि धारा किस यंत्र के द्वारा मापा जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि धारा किस यंत्र के द्वारा मापा जाता है। ए ऑप्शन है वोल्ट मीटर के द्वारा, बी ऑप्शन है आमीटर के द्वारा, सी ऑप्शन है दोनों के द्वारा, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि धारा किस यंत्र के द्वारा मापा जाता है, तो आमीटर के द्वारा मापा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे चौवालीस नंबर, चौवालीस नंबर प्रश्न है कि विद्युत हीटर में किस तार का प्रयोग किया जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि विद्युत हीटर में किस तार का प्रयोग किया जाता है। ए ऑप्शन है टंगस्टन के तार का, बी ऑप्शन है नाइक्रोम के तार का, सी ऑप्शन है चांदी के तार का, डी ऑप्शन है तांबे के तार का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि विद्युत हीटर में किस तार का प्रयोग किया जाता है, तो किसका किया जाता है, नाइक्रोम के तार का प्रयोग किया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पैंतालीस नंबर, पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि वो कौन सा अधातु होते हुए भी विद्युत का चालक होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि वो कौन सा अधातु है जो अधातु होते हुए भी विद्युत का सुचालक होता है। ए ऑप्शन है कोयला, बी ऑप्शन है लोहा, सी ऑप्शन है सोना, डी ऑप्शन है ग्रेफाइट। तो ग्रेफाइट वो एक ऐसा अधातु है जो अधातु होते हुए भी ये विद्युत का क्या होता है, सुचालक होता है, यानी चालक होता है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियालीस नंबर। छियालीस नंबर प्रश्न है कि जब दूध से दही बनता है तो पीएच स्केल पर क्या असर पड़ता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जब दूध से दही बनता है तो पीएच स्केल पर क्या असर पड़ता है। ए ऑप्शन है बढ़ता है, बी ऑप्शन है घटता है, सी ऑप्शन है कोई परिवर्तन नहीं होता है, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जब दूध से दही बनता है तो पीएच स्केल पर क्या असर पड़ता है, तो जो पीएच स्केल क्या होता है उसका मान घटता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। क्योंकि जो दूध होता है, जब दूध से दही बनता है तो जो दही होता है ये अधिक अम्लीय हो जाता है दूध से, तो यहाँ पे देखिए अधिक अम्लीय हो जाता है, तो इसीलिए इसका पीएच मान क्या हो जाता है, घटता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि रक्त का पीएच मान कितना होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि रक्त का पीएच मान कितना होता है। ए ऑप्शन है पांच, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है सात दशमलव चार, डी ऑप्शन है छह। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रक्त का पीएच मान कितना होता है, तो रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर। अड़तालीस नंबर प्रश्न की कौन सा धातु स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कौन सा धातु स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। ए ऑप्शन है चांदी, बी ऑप्शन है लोहा, सी ऑप्शन है सोना, डी ऑप्शन है चांदी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा धातु स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। तो सोना एक ऐसा धातु है जो स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनचास नंबर। उनचास नंबर प्रश्न है कि सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है उनचास नंबर कि सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है। ए ऑप्शन है बारह, बी ऑप्शन है छब्बीस, सी ऑप्शन है ग्यारह, डी ऑप्शन है दस। तो यहाँ पर आपको बताना है कि सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है। तो सोडियम का परमाणु संख्या ग्यारह होता है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पचास नंबर। पचास नंबर प्रश्न है कि लोहा क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि लोहा क्या है। ए ऑप्शन है धातु, बी ऑप्शन है अधातु, सी ऑप्शन है उपधातु, डी ऑप्शन है ये सभी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि लोहा क्या है। तो लोहा क्या है, यहाँ पे धातु है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आप यहाँ पे 50 प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव प्रश्न देख चुके हैं जो बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए काफी ही महत्वपूर्ण है। तो इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज आप लोग उसे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा, और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं यहाँ पे होमवर्क प्रश्न। होमवर्क प्रश्न यहाँ पे देख लीजिए कि हेमेटाइट किसका अयस्क है। यहाँ पे आपको बताना है कि हेमेटाइट किसका अयस्क है। ए ऑप्शन है लोहा का, बी ऑप्शन है कॉपर का, सी ऑप्शन है निकेल का, डी ऑप्शन है पारा का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हेमेटाइट किसका अयस्क है। तो जो हेमेटाइट होता है ये आपको बताना है कि किसका अयस्क है। कमेंट बॉक्स में ये आपको क्या करना है, बताना है। और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दिल से लाइक कीजिएगा, और अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब भी करके साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा, ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। Thank you for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.